श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, साल की सबसे बड़ी एकादशी यानी कि निर्जला एकादशी, और इसी निर्जला एकादशी पर आपको एक इलायची और एक चुटकी हल्दी से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा और आपको समझ में भी आएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, निर्जला एकादशी का जो व्रत है, कई लोग 10 तारीख को रखेंगे और कई लोग उदया तिथि में यानी कि 11 तारीख को रखेंगे। और आज जो हम आपको उपाय बताने वाले हैं ये केवल आपको आज ही की रात्रि में करना है, यानी कि शुक्रवार की रात्रि का ये उपाय है। यदि आपको धन संबंधित कोई भी परेशानियां हो तो आपको शुक्रवार की एकादशी पर यानी कि निर्जला एकादशी पर रात्रि में आपको बहुत ही अचूक उपाय करना है। देखिए, करना क्या है, आज के दिन आपको एक दीपक बनाना है। ध्यान रखें, आटे का ही दीपक बनाना है, आप माटी का दीपक नहीं ले सकते, आपको केवल आटे का दीपक ही बनाना है। ध्यान रखें, आटे का जब दीपक आप बनाएंगे तो बिना नमक के आटे का आपको दीपक बनाना है। बड़े ही ध्यान से सुनना, उसके अंदर आपको लंबी बाती लगानी है, ठीक है। उसके अंदर आपको घी ही भरना है, केवल घी। अब आप क्या करेंगे, आपके घर के आंगन में जहाँ पर भी तुलसी जी का पौधा है वहाँ पर ये दीपक लेकर के जाएंगे। आप बिल्कुल समझिएगा, आपको तुलसी जी के वहाँ पर ये दीपक लगाना है, लेकिन आज के दिन आपको तुलसी जी को स्पर्श नहीं करना है, विशेषकर इस बात का ध्यान रखें। साथ में आपको लेना है एक इलायची और एक चुटकी हल्दी। अब आपको आपके हाथ में एक चुटकी हल्दी ले लेना है। हल्दी जो है वो भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है और, और एकादशी का पावन दिन भी भगवान विष्णु को ही समर्पित है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का 11 बार जाप करके एक चुटकी हल्दी उस दीपक के अंदर आपको डाल देना है। अब आपको एक इलायची लेना है। इलायची माता लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय होती है। इलायची का उपयोग करने मात्र से आपके जीवन में धन और ऐश्वर्य की कोई कमी नहीं रहती। तो आपको इलायची लेना है और आपको ओम महालक्ष्मी नमः या आपको लक्ष्मी जी का कोई भी मंत्र आता हो तो आप वो भी बोल सकते हैं। और वो जो इलायची है वो भी आपको दीपक के अंदर रख देनी है। ध्यान रखिए, 11 बार जाप करके आपको दीपक के अंदर रख देनी है। यानी कि हल्दी जो है वो भगवान विष्णु को प्रिय है और इलायची जो है वो माता लक्ष्मी को और गणेश जी को, विघ्नहर्ता को बहुत प्रिय है। तो आपने ये हल्दी और इलायची रख दी। अब आप क्या करेंगे, और आपको वहीं पर विष्णु सहस्त्र नाम का अगर पाठ कर सकें, विष्णु चालीसा का अगर आप पाठ कर सकें, या भगवान विष्णु के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ही आप 108 बार जाप कर लें। अब आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी से प्रार्थना करनी है कि जीवन में आ रही धन संबंधित परेशानियों को दूर करें। ध्यान रखिए, वो जो दीपक है वहीं पर आपको रख देना है। देखिए, अब आपको क्या करना है, वो जो दीपक है वो आपको अगले दिन दीपक के अंदर इलायची है और वो जो दीपक है आपको किसी भी गौ माता को खिला करके आ जाना है। ध्यान रखें, 11 तारीख को भी एकादशी है और हो सके तो लाल गौ माता या सफ़ेद गौ माता को ही आपको ये चीज़ खिलानी है। देखिए, उपाय समझाने का पूरा प्रयास किया है, अगर फिर भी कुछ भी समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।